हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं अच्छे होंगे। आज फिर आप लोग के बीच उपस्थित है संविधान की अगली वीडियो के साथ। आज का हमारा टॉपिक है नागरिकता। तो आप लोग वीडियो को देखिए और वीडियो अगर अच्छा लगे, हेल्पफुल लगे तो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जितना से जितना हो सके कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। हमारे आज का पहला क्वेश्चन है भारतीय संविधान। सबसे पहले संविधान, तो संविधान दिवस मनाते हैं छब्बीस नवंबर को। संविधान दिवस 26 नवंबर को मनाते हैं। क्यों मनाते हैं? क्योंकि 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान सभा ने संविधान को अंगीकृत किया था और संविधान प्रभावी हुआ, पूर्णतः लागू हुआ 26 जनवरी 1950 को। इसलिए संविधान दिवस मनाते हैं 26 नवंबर को और गणतंत्र दिवस मनाते हैं 26 जनवरी को। तो चलिए क्वेश्चन देखते हैं। भारतीय संविधान में नागरिकता संबंधी अधिकार किस अनुच्छेद में वर्णित है? तो अनुच्छेद पाँच से ग्यारह में नागरिकता संबंधी अधिकार वर्णित है और यह संविधान के भाग दो में है। भाग दो में नागरिकता है और तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी होगा। आगे देखते हैं। पहला ऑप्शन है अनुच्छेद एक से चार। भाग एक में कहा गया है ये संघ एवं उसका संघ एवं राज्य क्षेत्र अनुच्छेद एक से चार में है। भाग दो में नागरिकता, भाग तीन में मौलिक अधिकार अनुच्छेद बारह से पैंतीस, भाग चार में नीति निर्देशक तत्व जो कि अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन तक है। तो इस क्वेश्चन में इसका राइट आंसर क्या होगा? नागरिकता संबंधी अधिकार अनुच्छेद पाँच से ग्यारह में है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अनुच्छेद कहाँ से लिया गया है? तो अनुच्छेद जापान से लिया गया है। एकल नागरिकता ब्रिटेन से लिया गया है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। भारतीय संविधान में नागरिकता का प्रावधान कब लागू हुआ? तो उन्नीस सौ उनचास, छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को नागरिकता संबंधी प्रावधान लागू किया गया था। तो ऑप्शन ए राइट होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। विदेशों में रहने वाले लोगों को नागरिकता किस अनुच्छेद के तहत दिया जाता है? तो विदेशों में रहने वाले लोगों को नागरिकता, लेकिन विदेश में पाकिस्तान को छोड़ के, पाकिस्तान में रहने वाले लोगों को नागरिकता इसमें नहीं दिया जाता। अनुच्छेद आठ के अनुसार विदेशों में रहने वाले लोगों को नागरिकता दिया जाता है। अगला देखते हैं, किस अनुच्छेद के तहत संसद को नागरिकता के संबंध में कानून बनाने का अधिकार है? अनुच्छेद ग्यारह, ऑप्शन सी। अनुच्छेद ग्यारह के तहत संसद को नागरिकता के संबंध में कानून बनाने का अधिकार है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। जनवरी 2022 तक नागरिकता अधिनियम 1955 में कितनी बार संशोधन किया गया है? तो इसमें छः बार अभी तक संशोधन हो चुका है। कब कब हुआ? उन्नीस सौ छियासी में हुआ था, उन्नीस सौ बिरानवे में हुआ था, 2003 में हुआ था, 2005 में हुआ था, 2015 में हुआ था और लेटेस्ट 2019 में हुआ था। तो जनवरी 2022 तक नागरिकता अधिनियम 1955 में कुल छः बार संशोधन किया जा चुका है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, संविधान में एकल नागरिकता किस देश से लिया गया है? तो एकल नागरिकता संसदीय शासन प्रणाली और विधि निर्माण प्रक्रिया, विधि निर्माण प्रक्रिया और संसदीय शासन प्रणाली, ये सभी ब्रिटेन से लिया गया है। ऑप्शन सी सही होगा। मौलिक अधिकार, मौलिक अधिकार अमेरिका से लिया गया है। न्यायिक पुनरावलोकन अमेरिका से लिया गया है। संविधान की सर्वोच्चता अमेरिका से लिया गया है। न्यायपालिका स्वतंत्रता यह भी अमेरिका से लिया गया है। वित्तीय आपात अमेरिका से लिया गया, लेकिन आपातकाल जर्मनी से लिया गया है। राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति पर महाभियोग जो लगता है वह भी अमेरिका के संविधान से ही लिया गया है। अनुच्छेद जापान से लिया गया है। मौलिक कर्तव्य रूस से लिया गया है। मौलिक कर्तव्य रूस से लिया गया है। आगे देखते हैं इस क्वेश्चन का राइट आंसर एकल नागरिकता ब्रिटेन से लिया गया है। ऑप्शन सी राइट होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, एनआरआई किसी वित्तीय वर्ष में कितने दिन किसी अन्य देश में रह सकते हैं? तो एनआरआई जो होते हैं वो एक सौ तिरासी दिन तक किसी दूसरे देश में रह सकते हैं। तो ऑप्शन बी राइट होगा। अगला देखते हैं, नागरिकता संशोधन अधिनियम 2019 को कब लागू किया गया? तो यह 10 जनवरी 2020 को पूर्णतः लागू हो गया। आगे है, नागरिकता संशोधन अधिनियम 2019 के अनुसार पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान के कितने धार्मिक अल्पसंख्यकों को भारतीय नागरिकता देने का प्रावधान है? तो छह समुदाय के लोगों को, ऑप्शन डी सही होगा, छह समुदाय के लोगों को धार्मिक अल्पसंख्यक मान के उन्हें भारतीय नागरिकता देने का प्रावधान है। ये छह समुदाय कौन कौन है? तो इसमें आते हैं हिंदू, सिख, बौद्ध, जैन, पारसी और ईसाई। हिंदू, सिख, बौद्ध, जैन, पारसी और ईसाई, इसमें मुस्लिम नहीं है, तो ऑप्शन डी सही होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, एनआरसी को किस वर्ष की जनगणना के बाद तैयार किया गया था? तो एनआरसी को उन्नीस सौ इक्यावन की जनगणना के बाद तैयार किया गया था। एनआरसी क्या होता है? तो नेशनल रजिस्टर ऑफ सिटीजन्स। फिर से देख लीजिए, NRC national register of citizens, इसमें भारतीय नागरिकों के नाम शामिल होते हैं जो अवैध विदेशियों के खिलाफ असम आंदोलन के कारण केंद्र, राज्य सरकार और असम के छात्र संगठनों के बीच असम समझौता पर हस्ताक्षर हुआ था 15 अगस्त उन्नीस सौ पचासी को। तो आगे देखते हैं, एनआरसी को किस वर्ष की जनगणना के बाद तैयार किया गया था? तो उन्नीस सौ इक्यावन की जनगणना के बाद तैयार किया गया था। आगे देखते हैं, एनआरसी किस राज्य में लागू किया गया है? तो यह असम में लागू किया गया है। ऑप्शन डी सही होगा। आगे देखते हैं, एनआरसी किस राज्य में लागू किया गया? तो असम में लागू किया गया। ऑप्शन डी सही होगा। अगला क्वेश्चन है, संविधान के किस अनुच्छेद में एक मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस को पाकिस्तान को प्रवास कर जाने वाले किंतु बाद में पुनः भारत लौट आने वाले लोगों के लिए नागरिकता वर्णित है? तो अनुच्छेद सात के अनुसार, अनुच्छेद सात के अनुसार वैसे लोग जो एक मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस को पाकिस्तान को प्रवास कर गए किंतु बाद में भारत वापस लौट आए तो उनको भारत की नागरिकता दी जाएगी अनुच्छेद सात के अनुसार। अनुच्छेद आठ कहता है विदेशों में रहने वाले व्यक्ति को नागरिकता दी जाएगी पाकिस्तान को छोड़ के खाली। उसके बाद अनुच्छेद नौ में कहा गया है जो किसी देश की नागरिकता स्वेच्छा से अर्जित करने पर भारत की नागरिकता स्वतः ही समाप्त हो जाएगी, यह अनुच्छेद नौ में है। और संसद नागरिकता संबंधी कानून बना सकती है अनुच्छेद ग्यारह के तहत। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए होगा अनुच्छेद सात। अगला क्वेश्चन देखते हैं, माता की नागरिकता के आधार पर विदेश में जन्म लेने वाले व्यक्ति को नागरिकता देने का प्रावधान किस अधिनियम में किया गया है? तो यह संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बिरानवे के अनुसार इस अधिनियम में यह कहा गया है कि माता की नागरिकता के आधार पर विदेश में जन्म लेने वाले व्यक्ति को नागरिकता दी जाएगी। अगला क्वेश्चन है, आगे देखते हैं सी ए ए, बार बार एग्जाम्स में इंपॉर्टेंट है, पूछे जाते हैं। C A A citizen amendment act. आगे है N R C national register of citizens, और यह कहाँ लागू हुआ है? असम में। P I O S people of Indian origin, और N R I non resident Indians, non resident Indians. N R I विदेशों में कितने दिन तक रह सकते हैं? तो एक सौ तिरासी दिन तक रह सकते हैं। आगे देखते हैं, यदि कोई भारतीय व्यक्ति किसी दूसरे देश की नागरिकता प्राप्त कर लेता है तो भारतीय नागरिकता पर क्या प्रभाव पड़ेगा? तो भारतीय नागरिकता स्वतः समाप्त हो जाएगी, ऑप्शन ए सही होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, नागरिकता अधिनियम उन्नीस सौ पचपन में किस वर्ष संशोधन नहीं किया गया था? तो उन्नीस सौ छियासी में संशोधन किया गया था, उन्नीस सौ बिरानवे में भी किया गया था, दो हज़ार तीन में भी हुआ था, दो हज़ार पाँच में भी हुआ था, दो हज़ार पंद्रह में भी हुआ था और दो हज़ार उन्नीस में भी हुआ था। दो हज़ार उन्नीस के बाद अभी तक संशोधन नहीं किया गया है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन डी होगा कि दो हज़ार इक्कीस में संशोधन नहीं किया गया है। तो हमारा यह पंद्रह क्वेश्चन का सेट था जो कंप्लीट हो गया है। तो आप लोग वीडियो को देखें और वीडियो अगर अच्छा लगा हो, हेल्पफुल लगा हो तो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर कर दीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो के साथ। Thank you.